वेलकम बैक गाइस तो मैं निव वीडियो तो गाइस अगर आप एक रियल मी नार्जो 20 प्रो के यूजर है तो आपके लिए यहां पर एक गुड न्यूज है रियल मी नार्जो 20 प्रो के लिए रियल मी वाई 3.0 का जो स्टेबल अपडेट है वो रूल आउट अना स्टार्ट हो चुका है तो आएज के वीडियो में मी आपको इस अपडेट के बारे में कम्पाफिट डीटेल देने वाला ह DU हूं कि क्लेए क्या कुछ आपको सब्सक्राइब कर लिज've चली सबसे पहले हम यह पर जो पोस्ट है रियल्मी कम्यूनिटी को पर उसको देख लेते हैं जिसमें कि आज ऑफिशली इसका अनौंस्मेंट हो गया कि हाला कि दोस्तों यह जो अपडेट है वो काफी पहले से रूल आउट होना स्टार्ट हो चुका है लास्ट मन्त से जो यह अपडेट है वो रियल्मी सेवन और रियल्मी नार्जो ट्वैसेस को मिलने लगा था लेकिन इसका जो ऑफिशल अनौंस्मेंट है वो रियल्मी ने इस्टिंग पर थे सबसे पहली अपडेट जो हो उन यूजर्स को दिया जाएगा उसके बाद बात करें एंड्रोइड 11 यूजर्स की तो सी डॉट 17 सी डॉट 18 या फिर सी डॉट 19 यह वर्जन जिन भी डिवाइसेस में अपडेट है उन डिवाइसेस को यह जो अपडेट है वो मिलेगा तो यह तो होगे दोस्ति इसके आपर वर्जन की बात अब अगर हम बात करें कि इसमें क्या-क्या common इशूस जो है आपको देखने के लिए मिल सकता है इस अपडेट के बाद तो सबसे पहला जो इशू है वो यह है कि यह अपडेट करने के बाद आपको जो फोन है वो नॉर्मल से ज़्यादा टाइम ले सकता है बूट होने में क्योंकि जो software है वो अपडेट होता है तो उसमें optimize होने में थोड़ा सा time लगता है इसके बाद जो next issue आपको देखने के लिए मिल सकता है वो यह मिल सकता है कि update के बाद जो आपका phone है वो properly work ना करें क्योंकि जो जो software है वो stable हो पाए optimize हो पाए जिससे कि वो बाद में थोड़ा सा smooth perform करें अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो फिर 6-7 दिनों तक में यह जो phone है आपका वो यहां पर उसका software optimize होता है और दीरे दीरे करके जो आपका phone है वो smoothly चलने लगता है तो इन कुछ बातों को आपको यह जहां रखना है अब बात कर रहें यहां पर इसके नए version की तो यहां पर C.08 का जो नया version है वो आपको देखने के लिए मिलता है दोनों ही devices में यानि की Realme 20 Pro Realme 7 में तो दोस्तो Realme 7 के लिए तो मैं already पहले ही इसका वीडियो बना चुका हूँ कि इस update के बाद आपको उसमें क क्या कुछ problems देखने के लिए मिलती हैं और क्या कुछ new features देखने के मिलते हैं तो आप चाहें तो मेरे चैनल पर जाके इन वीडियो को देख सकते हैं अब guys अगर बात करें change log की तो यहां पर काफी बड़ा change log आपको देखने के मिलता है क्योंकि आपके जो features हैं पूरे change होते हैं तो जो भी Android 11 की users हैं उनको जो पूरे नए features हैं वो यहां पर देखने के मिलेंगे तो इसके लिए मैंने अपने चैनल पर एक पूरी playlist बनाई हुए Realme UI 3.0 के features की तो आप चाहें तो मेरे चैनल पर जाके उसको check out कर सकते हैं तो दोस्ता अगर बात करें कि कब तक सभी users को अपडेट मिल जाएगा तो दोस्तों यह एक phased rollout होता है जो स्टार्टिंग में कुछ users को दिया जाता है जिसमें कि अगर critical bug नहीं मिलता है तो फिर देरे-देरे करके सारे users के लिए update को पहुंचने में तो guys आपको आपके device में update मिला है या फिर नहीं मिला है आप मुझे न नहीं था मिलते हैं फिकसी नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाइबाए एंड टेक केर